चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले राइट एसे हेडिंग डाल लो, टॉपिक है आज का। राइट एसे में क्या करना है, कैसे लिखना है एसे, पूरा template क्या होता है, कैसे template को लिखना है, ये सब अपने आज करेंगे, सीखेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत यहीं से करते हैं। देखो, आप जितने भी इंग्लिश के प्रोफिशिएंसी टेस्ट हैं, इनको ELPT कहा जाता है। कितने हैं मैंने आपको पहले बताया था, 18 हैं। आपने कुछ का नाम सुना होगा, IELTS का नाम सुना है सबने, PTE आप कर ही रहे हैं ना, TOEFL का नाम सुना होगा, सेल्पिप। इन सब में एक चीज कॉमन है कि सब में ही आपको ऐसे लिख के दिखाना पड़ता है। राइट में, राइटिंग में जब भी आप बात करें तो ऐसे आपको लिखना पड़ता है। अब ऐसे कितने वर्ड का है ये डिपेंड करता है पेपर टू पेपर, किसी पेपर में कितना है तो किसी में कितना। आपके PTE के पेपर में जो एसे है उसकी लिमिट है कि कम से कम आपको 200 वर्ड लिखने हैं और मैक्सिमम आप कितने लिख सकते हैं, 300। तो 200 से 300 वर्ड के बीच के एसे आपको लिखना पड़ता है यहाँ पे। अब पेपर में क्या होता है, आपके सामने एसे के एक या दो क्वेश्चन आएंगे। कुछ समय पहले तक सिर्फ एक आता था, आजकल दो क्वेश्चन भी आ रहे हैं। तो जब एक क्वेश्चन आए तो काम बड़ा आसान है, लेकिन दो क्वेश्चन आए तब आपको अपना template थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है। पहले तो ये कुछ चीजें जो इंपॉर्टेंट है मैं शुरू में बता रहा हूँ आपको। तो अगर आपके एक क्वेश्चन आया सिंपल तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वो template आपकी येलो बुक में लिखा हुआ है, अरे है ना, ओपन कर लो, येलो बुक आज चाहिए होगी आपको लगातार, बार बार उसको रेफर करेंगे अपने। और जब आपका दूसरा template और लिखना पड़े तब आपको template को हल्का सा चेंज करना है, तब आप सेम template यूज नहीं कर सकते। सेम करेंगे तो नंबर थोड़े कम आते हैं आजकल, तो दूसरा एक और template आपको करना पड़ेगा। मतलब सेम है पर हल्का सा एक दो लाइनें उसमें चेंज कर रखी हैं। तो वो क्या है, कैसे, वो सब अपने सीखेंगे। इससे पहले स्टार्टिंग करते हैं कि पेपर में कैसे क्वेश्चंस आते हैं। तो आपके सामने ये आपकी स्क्रीन है मान लो, तो स्क्रीन पर एक छोटा सा पैराग्राफ लिखा आता है, छोटा सा क्वेश्चन लिखा आता है जो लगभग 30 से लेकर 45 के बीच में वर्ड्स का होता है। इसमें हमें कोई सवाल पूछा होता है। अब ये सवाल दुनिया में किसी भी टॉपिक के ऊपर हो सकता है। सवाल आ सकता है कि आजकल दुनिया की पॉपुलेशन बहुत बढ़ रही है, इसके क्या कारण है और कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। पोल्यूशन हो सकता है, ग्लोबल वार्मिंग, कुछ भी सवाल आ सकता है किसी भी टॉपिक के बारे में। इसके बाद आपके सामने यहाँ पे खाली डब्बा है, इस डब्बे के अंदर आपको अपना आंसर लिखना है। कितने वर्ड का लिखना है मैंने पहले बता रखा है, मिनिमम कितने वर्ड है 200 और मैक्सिमम कितने हैं 200 टू 300 वर्ड्स का आंसर आपको लिखना पड़ेगा। अब इसके अलावा कितना टाइम होता है लिखने के लिए, तो यहाँ पे ऊपर कॉर्नर पर टाइम चलता रहता है, 20 मिनट का टाइमर है, ये ध्यान रखना। आपके पास एग्जाम में अपना एसे लिखने के लिए एक एसे के लिए कितने मिनट का टाइम है, 20 मिनट। दो एसे आएंगे तो दोनों के 20-20 मिनट आएंगे, मतलब टोटल कितना हो जाएगा, अरे बोलो 40 मिनट, 40 मिनट हो जाएंगे। चलिए ठीक है। अब एसे में किस चीज के नंबर आते हैं, तो देखो एक क्वेश्चन जो है वो 15 मार्क्स का होता है इसमें। तो 15 मार्क्स कहां कहां से आते हैं पहले अपने ये समझते हैं। सबसे पहला 3 मार्क्स आते हैं इसमें कंटेंट के, दो आते हैं इसमें, ये लिख लेना साथ की साथ ही, समय नहीं है इतना ज्यादा तो अपने थोड़ा सा काम की चीजों पे फोकस करते हैं। दो नंबर आते हैं वोकैब के, दो नंबर इसमें आते हैं आपने ग्रामर कितनी अच्छी यूज की है। हेडिंग डाल लेना Marking, हेडिंग क्या है Marking, और Marking में ये सब लिख लेना। दो नंबर आते हैं इसमें स्ट्रक्चर के, दो नंबर आते हैं जीएलआर जनरल लिंग्विस्टिक रेंज, दो नंबर आते हैं इसमें स्पेलिंग के, और दो नंबर आते हैं इसमें फॉर्म के। फॉर्म को सिंपल भाषा में कह सकते हैं अपने लेंथ के दो नंबर हैं इसमें। पंद्रह हो गए क्या, काउंट कर लेना, हो गए। तो मैं पहले ये समझा दूं, ये समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि template आपको बहुत सारे मिल जाएंगे मार्केट में, लेकिन सबसे अच्छा template कौन सा है वो डिसाइड करने के लिए पहले ये पता हो कि template में हमें क्या चेक क्या करना है। तो अच्छा template में ये सारी चीजों के ऊपर फोकस कर रखा होता है, एक एक करके अपने सबको समझेंगे। आपके पास कोई दूसरा template अगर है तो आपको पता होना चाहिए कि वो template काम का है या नहीं है। चलें आगे, कर लिए नोट सारा। अब एक एक करके इसको समझना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कंटेंट का मतलब क्या है। तो देखो, मैंने आपको शुरू में बताया था राइट एसे में आपसे एक सवाल पूछा जाता है, अगर आपने उस टॉपिक के बारे में कुछ लिखा है तो आपको कंटेंट के तीन नंबर मिलते हैं। तीन नंबर में से कहा जाता है कि एक नंबर आता है आपका ओपिनियन दिया आपने या नहीं दिया, सेकंड आता है कि आपने इसमें आइडिया मेंशन की, और तीसरा आता है अगर आपने कंक्लूजन लिखा है बात का या नहीं लिखा। तो तीन नंबर इस तरह से एक एक करके नंबर आते हैं। अब अपने कोई भी template आप मार्केट में उठा लें, उसमें एक नंबर ये कंक्लूजन वाला, कंक्लूजन तो हर template में होता है, पर पहली दोनों चीजें अक्सर template में नहीं होती, तो इसका ध्यान रखना। वो कैब आप समझ आ, आ गया होगा, थोड़ा अच्छे शब्द आपने लिखे हैं कि नहीं लिखे, ग्रामर में कॉम्प्लेक्सिटी है या नहीं है, क्या आपने कुछ अच्छे सेंटेंसेस इसमें लिखे हैं या नहीं लिखे। स्ट्रक्चर का मतलब होता है एसे को लिखने की एक स्ट्रक्चर होती है। सबसे पहला पैराग्राफ इंट्रोडक्शन आता है, इसके बाद आप अपनी साइड my side बताते हैं बीपी वन में, इसके बाद आप अदर साइड की बात करते हैं और फिर लास्ट में कंक्लूजन। तो ये एक स्ट्रक्चर है जो कि हर एसे में लिखनी पड़ती है, वेदर आप IELTS का पेपर दें PTE का, क्या आपने इस स्ट्रक्चर को फॉलो किया कि नहीं किया। अगर आप template यूज कर रहे हैं कोई भी, तो ये जरूर देख लें कि template में बीपी वन और बीपी टू दोनों जो हैं वो एक दूसरे के कंट्रास्ट साइड में आने चाहिए, तब जाके उसकी स्ट्रक्चर के दो नंबर आपको मिलते हैं। मतलब कई बार, बहुत बार ऐसा होता है template में बीपी वन में फायदा, बीपी टू में भी फायदा बता रहे हैं, तो वो अच्छे template नहीं है। अच्छा template वही होगा जिसमें बीपी वन और बीपी टू उल्टी साइड की बात करें। समझ आ रहा है कुछ कि नहीं? समस्या के कारण तो समस्या के समाधान आएंगे। मान लो आ जाए फॉरेन जाने का फायदा, तो फॉरेन जाने का नुकसान इसमें आना चाहिए।
तब जाके वो एक अच्छा template है, ठीक है। तो ये खासियत है। इसके अलावा जीएलआर ये सब में होता है। जीएलआर का मतलब अच्छे अच्छे लिंकर आपने यूज किए हैं पैराग्राफ की स्टार्टिंग में, सेंटेंसेस की स्टार्टिंग में, लिंग्विस्टिक रेंज कितनी अच्छी, मतलब कितने अच्छे से आप चीजों को कनेक्ट कर पा रहे हैं। स्पेलिंग आप सब जानते हैं, अगर आपने मान लो अपने template में 250 वर्ड लिखे हैं, अगर आपकी उसमें एक स्पेलिंग गलत हुई तो यहाँ पे दो की जगह कितना नंबर आ जाएगा, एक, एक नंबर कट जाएगा। और अगर आपकी दो स्पेलिंग गलत होगी तो फिर आपको यहाँ पे कितना नंबर मिलेगा, जीरो। ये ध्यान रखें कि दो से ज्यादा चाहे आप 25 स्पेलिंग गलत करें तब भी आपके दोनों नंबर कट जाएंगे, और चाहे दो गलतियां कर दी तब भी सारे नंबर कट जाएंगे। तो स्पेलिंग के दोनों नंबर बड़ी आसानी से चले जाते हैं। थोड़ा सा कॉन्शियस रहना, एक्टिवली समझ के लिखना, स्पेलिंग के दोनों नंबर नहीं जाने चाहिए, हमें स्पेलिंग का खास ध्यान रखना है। समझ आ रहा है सबको नहीं आ रहा? इसमें एक बात ऐसे मैं बता दूं, वैसे काम की नहीं है, वो ये है कि इसमें टाइपो का नंबर नहीं काटते PTE वाले, एक टाइपो आपका माफ है। इसका मतलब जैसे मान लो आपसे मैं बोलूं कार लिख के दिखाओ और आपने कार की स्पेलिंग ये लिख दी, कार की स्पेलिंग क्या होती पता, और ये क्या लिखा हुआ है, CSR। तो यहाँ पर पियर्सन वाले ये बात को समझते हैं कि इस बच्चे को स्पेलिंग तो आती थी, लेकिन ए जो बटन होता है ना कीबोर्ड में, उसके बिल्कुल साथ में एक और बटन होता है एस वाला, तो गलती से इससे ए वाले की जगह कौन सा बटन दब गया, एस वाला, और इसने बेचारे ने कार की जगह क्या लिख दिया, CSR। तो ये टाइपो कहते हैं इसको, टाइपिंग में गलती होगी, स्पेलिंग इसको पता थी। तो ऐसी एक गलती माफ है। अगर आपके दो टाइपो हो जाएंगे तो उसको एक स्पेलिंग मिस्टेक काउंट करेंगे और एक नंबर कट जाएगा। तीन टाइपो हो गए तो फिर आपके दोनों के दोनों नंबर, समझ आ रहा है सबका नहीं आ रहा? पक्की बात है, अच्छी बात है। इसके बाद फॉर्म का सिंपल सा फंडा है, अगर आपने अपने 200 से 300 वर्ड पूरे कर दिए हैं तो आपको दो नंबर मिलेंगे। अगर आपके 120 से ज्यादा या 199 इस रेंज में रहे, या मान लो 300 पार कर दिए और 380 तक आप ले गए, 301 से लेकर 380, तब आपको इसका एक नंबर मिलेगा। 120 से कम है या 380 से ज्यादा वर्ड अगर आपने लिख दिया तब आपको इसका कोई नंबर नहीं मिलेगा। तो अपने कोई मूर्ख नहीं है, ज्यादा तो अपने क्यों करेंगे, कम वाला थोड़ा ध्यान रख लेना भैया, टाइम से टाइपिंग अच्छे से सीख लो, कम से कम आपको 200 वर्ड पूरे करने हैं। 215 कर दो तब भी ठीक है, 295 कर दो तब भी ठीक है, इसके बीच में कहीं पे रखना। ऑन एन एवरेज जो template हम लिखवाएंगे उस template से 235 से लेकर 265 के बीच में वर्ड्स आपके रहेंगे, इस रेंज में आपको सेफ जोन है, इसमें रहना आपको। समझ आ रहा है सबको नहीं आ रहा? पक्की बात है। शुरू करने के लिए क्लास को मैं आपको तीन क्वेश्चन दे रहा हूं, आप उन तीनों क्वेश्चन को, एक क्वेश्चन मैं करवाऊंगा, बाकी दोनों आप खुद करेंगे। अगर आप ये तीन क्वेश्चन कर पाएंगे तो फिर आपके पेपर में कोई भी क्वेश्चन आए आप उन क्वेश्चंस को भी अच्छे से कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं स्टार्ट करवाऊं मैं आपको बता दूं कि ये राइट ऐसे कोई मुश्किल काम नहीं है, बड़ा आसान है। देखो इसको करने के तीन तरीके हैं आपके पास। कॉपी एक बार बंद कर दो, पहले समझ लो अच्छे से।
सबसे पहला Method जो है ये उन बच्चों के काम का है जिनका दिमाग बहुत अच्छे से काम करता है। अगर आपको लगता है कि आपका ब्रेन अच्छा है, अगर आपको लगता है कि सर मैं समझकर सीखने वाला प्राणी हूं, तो फिर आपके लिए Method 1 अच्छा है। Method 1 में मैं आपको ऐसे कैसे लिखना होता है पूरा वो सिखाऊंगा। आप पूरा ऐसे बिना किसी मदद के template याद है तो आप कोई भी क्वेश्चन आपको दे दिया जाए आप उस क्वेश्चन को आसानी से रिप्लाई कर सकते हैं, उसका पूरा ऐसे आप खुद लिख सकते हैं। समझ आ रहा है? इसमें आपको कुछ भी रटने की नीड नहीं पड़ेगी। Method 2 जो है उसमें अगर आपको लगता है दिमाग तो नहीं है सर लेकिन मैं रट लूंगा, तो Method 2 में आप चीजों को अगर मग अप कर सकते हैं, मग अप का मतलब रटना ही होता है, अगर आप रट सकते हैं तो आपके लिए काम की चीज यहाँ पे आ जाएगी। Method 2 में मैं आपको 4 या 5 पेज की एक पीडीएफ दूंगा, वो पीडीएफ पूरी रट लेना। अगर आप समझ नहीं पा रहे हैं तो रट लेना। और समझ आ रहा है कुछ कि नहीं आ रहा? काम बराबर ही, नंबर बराबर आते हैं, कोई फर्क नहीं है इसमें। तीसरा Method सबसे लल्लू है, अगर आप समझ भी नहीं सकते, रट भी नहीं सकते और आपको लगता है कि मुझे जिंदगी में सबसे आसान काम बता दो क्या हो सकता है, तो सबसे आसान काम है, नंबर कम आते हैं, मैं पहले बता दूं इस पर मैक्सिमम, तीसरे Method से मैक्सिमम राइटिंग में जो स्कोर आप कर सकते हैं वो 7 बैंड के आसपास कर सकते हैं, इन दोनों से 9 भी आते हैं, तो इससे नंबर कम आते हैं लेकिन 7 बैंड कम नहीं होते। कईयों का सपना ही होता है 6.5 7 करना, तो अगर आप उस अपने अपना ड्रीम ये बना रखा है आपने तो फिर ये तीसरा Method आपके लिए बहुत आसान होगा। तो एक एक करके तीनों Method अपने सीखेंगे। सबसे पहले मैं पहला Method सिखाऊंगा आपको, सेकंड वाले की पीडीएफ मैं थोड़ा समझा दूंगा लेकिन पीडीएफ आपको घर पे पढ़नी पड़ेगी, और तीसरा वो तो 5 मिनट में हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, हेडिंग डालो Method. चलिए कंटिन्यू करते हैं। Method 1 सबसे पहला Method. इससे पहले Method 1 2 3 तीनों को सिखाने के लिए हमें 3 क्वेश्चन की नीड पड़ेगी। क्वेश्चन नंबर 1 लिख लो, Method के अंदर ही लिख लो। पहला क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन नंबर 1 में लिखो, some people believe that, some people believe that, some people believe that getting married, getting married before, getting married before a permanent job, getting married before a permanent job or financial stability, जो वर्ड की स्पेलिंग नहीं आए पूछ लेना, getting married before a permanent job or financial stability in life, S T A B I L I T Y, financial stability in life is a, is a bad decision, Is a bad decision. Full stop डाल के लिखो। Do you agree, do you agree और डिसएग्री विद द ओपिनियन। हो गया? Do you agree और डिसएग्री विद द ओपिनियन। नीचे पांच लाइनें छोड़ दो, उसके बाद आगे चलो। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन लिखो। Many students, many students move to a new country, many students move to a new country for their tertiary education, for their T H E I R, for their tertiary education, tertiary T E R T I A R Y, tertiary होता है, देखो प्राइमरी और सेकेंडरी तो पता है, प्राइमरी पांचवीं तक, सेकेंडरी बारहवीं तक, उसके बाद की जो एजुकेशन उसको टर्शरी, यूनिवर्सिटी की एजुकेशन को टर्शरी एजुकेशन कहते हैं। क्या लिखा आपने? Move to a new country for their tertiary education, full stop डाल के लिखिए। International, international students face a lot of, international students face a lot of social problems, a lot of social problems while living, while living in a new country, while living in a new country. Do you agree? आखिरी लाइन है, do you agree or disagree? Do you agree or disagree with the opinion?
दो बहुत है, एक बार दो से काम चलाएँगे, बाकी पूरी लिस्ट आपकी ना येलो बुक में दे रखी है ऑलरेडी, तो वहाँ से अपने कुछ रैंडम क्वेश्चन उठाएँगे। देखो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि राइट एसे को लिखने का Method क्या है। Method आपकी हेडिंग है, कॉपी एक बार बंद ही कर लो, जो काम की चीज होगी जब आएगी तब मैं अपने आप बोल दूँगा कि ये लिख लो। सबसे पहले जब राइट एसे आपके सामने आता है तो आपको ये करना है कि आपको template, सॉरी अपना जो क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन मैंने अभी दो लिखवाए आपको, ऐसा क्वेश्चन आपके पेपर में भी यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। इस क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है। जब आप क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन जो है वो मेनली तीन तरह के क्वेश्चंस आपके पास आते हैं, उन तीनों में से कोई एक टाइप का क्वेश्चन आएगा। वो तीनों टाइप मैं अभी समझाऊँगा, don't worry, अभी थोड़ा वेट कर लेते हैं। कौन से टाइप का क्वेश्चन है उसके आधार पर आप इस क्वेश्चन में से तीन चीजें पिक करेंगे। एक को हम बोलेंगे टॉपिक सेंटेंस। टॉपिक सेंटेंस नाम से लग रहा है थोड़ा लंबा होगा, सेंटेंस होगा, कितने वर्ड का हो सकता है, बारह पंद्रह वर्ड का होगा। सेकंड जो हम पिक करेंगे वो होगा मेन टॉपिक। मेन टॉपिक दो या तीन वर्ड का होता है और ये टॉपिक सेंटेंस में से ही उठाना है। समझ आ रहा है सबको या नहीं आ रहा? सबसे पहला क्या था, टॉपिक सेंटेंस, मेन टॉपिक, दो चीजें होगी। और तीसरा जो है वो है Ideas। हमें Ideas भी उठाने पड़ेंगे, Ideas भी आप ये कह लें कि बनाने पड़ेंगे। तो मैं एक बार पहले टाइप थोड़ा आपको समझा देता हूँ। देखो सबसे पहला और सबसे सिंपल जो क्वेश्चन आते हैं टाइप उनका ये होता है कि इसमें एक लाइन पहले क्वेश्चन लिखा होता है, सिंपल बात लिखी होती कोई, इसके बाद फुल स्टॉप के बाद यहाँ पे एक सवाल आपसे पूछ लिया जाता है। आपका जो क्वेश्चन वन मैंने अभी लिखा है वो इस तरह का था, उसमें कुछ भी बात की, कुछ लोग कहते हैं कि शादी करना पहले जॉब से पहले या परमानेंट जॉब से या स्टेबिलिटी से पहले शादी करना गलत फैसला है, आपका क्या ओपिनियन है? तो ये एक सवाल था और उससे पहले मैंने एक सिंपल लाइन लिखी थी जिसमें कोई सवाल आपको नहीं दिया गया था। जैसे मैं एक और सवाल आपको एग्जांपल दूँ, बहुत सारे बच्चे पढ़ाई करने के लिए फॉरेन चले जाते हैं, आपको क्या लगता है वहाँ पे जाना अच्छी चीज है बुरी चीज है? तो ये कौन सा टाइप हो गया, टाइप वन हो गया। समझ आ रहा है सबको नहीं आ रहा? सेकंड जो टाइप है इसमें क्या होता है कि दो लाइनें पहले आ जाती हैं, इसके बाद सवाल आता है। जो दूसरा क्वेश्चन मैंने आपको दिया है वो दूसरा क्वेश्चन इस टाइप का है, ध्यान से देखो, इसमें दो लाइनें हैं और दो लाइनों के बाद आपसे सवाल पूछा जा रहा है। कुछ लोग मानते हैं कि बहुत, सॉरी, आजकल बहुत सारे बच्चे पढ़ाई करने के लिए विदेश जाते हैं, वहाँ पर जाकर बहुत सारे सोशल दिक्कतों का सामना करते हैं। आपको क्या लगता है, या आप इस चीज से एग्री करते हैं डिसएग्री करते हैं? तो यहाँ पे पहले दो सेंटेंसेस, उसके बाद क्वेश्चन है। तीसरा जो सबसे खतरनाक है, जो मैं चाहता हूँ आपके पेपर में ना ही आए तो बेहतर है, उसमें सीधा एक सवाल ही दे रखा होता है, सिर्फ एक लाइन दी होगी उसमें एक सवाल होगा। तो तीनों केस में हमें जो चीजें इनमें से उठानी है, ये कह लें या इनमें से पिक करनी है, वो सेम है। वो क्या है पहले उसको देख लेते हैं, एक बार साइड में लिख लेता हूँ। सबसे पहली चीज है क्या है, टॉपिक सेंटेंस। दूसरा है और तीसरा है, तो ये तीन चीजें हमें उठानी है, चाहे वो वाला टाइप आए चाहे ये आए चाहे ये, हमें उठाना पड़ेगा। तो पहले बात करते हैं टॉपिक सेंटेंस क्या होता है। टॉपिक सेंटेंस एक ऐसा सेंटेंस होता है जिसमें सवाल नहीं होना चाहिए, बस मुद्दे की बात है। तो देखो इसमें अगर आप पहले के इसमें बात करें तो यहाँ पे तो सवाल आया, तो हमारा ये पूरा सेंटेंस जो है इसको हम क्या कह देंगे, हमारा टॉपिक सेंटेंस। समझ आ रहा है सबको या नहीं आ रहा? ये टॉपिक सेंटेंस आपको template में दो जगह पे यूज करना पड़ेगा, वो कहाँ पे करना पड़ेगा अभी सीख लेंगे अपने। जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है क्योंकि ये भी एक टॉपिक सेंटेंस बन सकता है और ये भी बन सकता है, तो ऐसे में ध्यान रखना कई बार अच्छा और किस्मत खराब हो तो तीन सेंटेंस के बाद क्वेश्चन आता है, ये भी हो सकता है। तो जो क्वेश्चन से ठीक पहले लिखा हुआ सेंटेंस है उसको टॉपिक सेंटेंस मानना है। समझ आ रहा है सबको या नहीं आ रहा? तो इस केस में हमारा टॉपिक सेंटेंस ये वाला हो जाएगा और इसको हम क्या बोलेंगे, ये क्या हमारा टॉपिक सेंटेंस। इसके बारे में रुक के बात करेंगे, इसमें हमें टॉपिक सेंटेंस इसमें से बनाना पड़ता है। ऐसे दो ही क्वेश्चन आएँगे पेपर में। आपके पेपर में जो 26 क्वेश्चन आते हैं बार बार रिपीट होते हैं, उनकी लिस्ट हमारे पास ऑलरेडी है, वो आपकी बुक में नहीं है, वो अलग से मैं आपको सेंड करूँगा। उसके बाहर क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा नहीं, पहली बात तो। और उसमें सिर्फ दो क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें ऐसा है, उसका आंसर आपको पहले से ही थोड़ा सा याद करना पड़ेगा। समझ आ रहा है सबको या नहीं आ रहा? बाकी सबको रटने की नीड नहीं है, बाकी सब आप खुद बना सकते हैं ऑन द स्पॉट, लेकिन इसमें थोड़ा क्रिटिकल केस है तो वहाँ पे ऑन द स्पॉट जब आएगा क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन मैं आज करवाऊँगा भी, तब आपको बता दूँगा कि कैसे टॉपिक सेंटेंस उठाना होता है। सेकंड चलते हैं, अब बात करते हैं मेन टॉपिक के बारे में। मेन टॉपिक का मतलब हुआ कि देखो टॉपिक सेंटेंस में 12-15 वर्ड है, लेकिन इनमें से कौन सा ऐसे एक, दो या तीन या चार वर्ड हैं जिनके बारे में मुझे पूरा ऐसे लिखना पड़ रहा है। जैसे पहले वाले में बात करें तो पहले वाले में बात हो रही थी शादी करने के बारे में, मेनली बात क्या है, शादी करने के बारे में, तो हमारी वेडिंग उसमें शायद क्या हो सकता है, मेन टॉपिक हो सकता है। सेकंड वाले में बात करें तो फॉरेन एजुकेशन हो सकता है या इंटरनेशनल स्टूडेंट एक मेन टॉपिक हो सकता है। बात समझ आ रही कुछ नहीं आ रही? आप ध्यान से देखें तो आपको समझ आएगा कि मैं हमेशा मेन टॉपिक अपने टॉपिक सेंटेंस के अंदर से उठाता हूँ। समझ आया सबको नहीं है? टॉपिक सेंटेंस के अंदर ही कोई दो वर्ड ऐसे होंगे जिसको अपने क्या बोलेंगे, अपना मेन टॉपिक बोलेंगे। एक बार अपनी येलो बुक ओपन करो, कुछ क्वेश्चंस अपने देखते हैं उसमें, और मैं चाहता हूं कि अपने उन क्वेश्चंस के टॉपिक सेंटेंस और मेन टॉपिक ढूंढें। येलो बुक का पेज नंबर सात ओपन कर लो। सात है या कौन सा है देखना, जिसमें क्वेश्चन दे रखे, सेवन ही है ना? हाँ जी। इसमें आपको ऐसे टॉपिक लिस्ट मिलेगी पूरी की पूरी। इस ऐसे टॉपिक लिस्ट को आप ध्यान से देखो तो आपको समझ आएगा कि इसमें अराउंड 24-25 क्वेश्चन है। हर क्वेश्चन का टॉपिक सेंटेंस मेन टॉपिक की जगह नीचे दे रखी है हमने। मेन टॉपिक और ऐसे स्टेटमेंट जो लिखा हुआ है उसमें आपको लिखना है वैसे तो, पर अभी एक बार आप जस्ट मुझे बताएँगे, जैसे मैं कुछ क्वेश्चन रैंडम, आप लोग प्लीज एक से देख लो, मुझे ये दे दूँ।
हाँ जी, question number one, topic sentence क्या आएगा इसका? Large shopping malls are replacing small shop, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें। अब बात करें इसका मेन टॉपिक क्या आएगा, तो मेन टॉपिक हो सकता है लार्ज शॉपिंग मॉल्स या हो सकता है स्मॉल शॉप, कोई मैटर नहीं करता। ये भी मैंने देखा है, आप चाहे मेन टॉपिक किसी को भी बना दें कोई फर्क नहीं पड़ता, बस मेन टॉपिक एक नाउन फ्रेज होना चाहिए। ऐसा ना हो कि मेन टॉपिक आपने कोई वर्ब को बना दिया। बुक नहीं है आपके पास? बाहर से ले आओ मैम से, अनीशा मैम को बोलो। नेक्स्ट ऐसे टॉपिक नंबर दो, Some people claim that digital age has made us lazier, other claim it has made us more knowledgeable. Discuss both opinion, ये लास्ट लाइन है, इसको नहीं बनाएंगे तो पहली लाइन को हम क्या बना देंगे, अपना टॉपिक सेंटेंस बना देंगे। टॉपिक सेंटेंस में से मेन टॉपिक उठाना है तो मेन टॉपिक आएगा डिजिटल एज। आपने पता नहीं क्या ढूंढा होगा, मेरे लिए डिजिटल एज है। अगर आपने इसमें नॉलेजेबल बनाया तब भी ठीक है, अगर आप लेजियर बनाए तब भी ठीक है, लेकिन कम से कम दो वर्ड का हो ना तो अच्छा लगता टॉपिक बनाएंगे। ऐसे टॉपिक नंबर तीन, teenager should receive lessons on principles of personal finance such as investing and debt. इसका टॉपिक सेंटेंस यही होगा। मेन टॉपिक इसमें कौन सा होगा आप बताएंगे, बताओ। Very good, correct answer is personal finance. या और कुछ बताओ, ये तो एक हो गया, इसके अलावा कौन सा बन सकता है? टीनेजर तो अकेला वर्ड है, तो इसके अलावा इन्वेस्टिंग एंड डेट भी इसका मेन टॉपिक हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, अब देखो क्वेश्चन नंबर चार ये सेकंड टाइप का क्वेश्चन है, देखो ध्यान से, है ना। विद द इंक्रीज, ये पहला sentence, university should only procure digital material, ये दूसरा सेंटेंस है। इसके बाद तीसरा डिस्कस बोथ, तो हमें दूसरे वाले को अपना क्या बनाना पड़ेगा, टॉपिक सेंटेंस। यूनिवर्सिटी से लेकर टेक्स्ट बुक्स तक हमारा टॉपिक सेंटेंस है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं मेरा दूसरा सवाल कि इसमें से आप मेन टॉपिक किसको बनाएंगे? बिल्कुल आसान है, डिजिटल मटेरियल हमारा मेन टॉपिक होगा। क्वेश्चन नंबर पांच, टॉपिक सेंटेंस दिख रहा है सामने, अरे बोलो हाँ है ना। और मेन टॉपिक क्या होगा इसका? स्टडी में, सॉरी, स्टडी लिटरेचर भी हो सकता है, फिल्म्स टू स्टडी भी हो सकता है, यूज फिल्म्स टू स्टडी भी हो सकता है। मेन टॉपिक की ज्यादा टेंशन मत लेना, इट्स ओके। जब आपको क्लियर नहीं दिख रहा कि ये नहीं है तो बाकी जो कचरा है कचरे में से कोई भी उठा लो, कोई टेंशन नहीं है। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर आठ में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर आठ देखो क्या दे रखा है, the advance medical technology will expand humans life. Topic sentence तो ये हुआ, मेन टॉपिक क्या होगा इसका? Advance medical technology. अब पन्ने पलटो, मैं एक बार आपको तीसरे टाइप का क्वेश्चन भी दिखा देता हूं। क्वेश्चन नंबर सोलह देखो थोड़ा ध्यान से, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मिला आपको? 16 में which one has greater impact on human life, aeroplane और कार। सीधा एक सवाल पूछ रखा है, कोई टॉपिक सेंटेंस कुछ नहीं मिलेगा इसमें आपको। तो इस तरह के क्वेश्चंस के बारे में बात हम बाद में करेंगे। वैसे मैं आपको बता दूं, अगर आपको लग रहा है कि यही वो लिस्ट है जो पेपर में आते हैं, तो ये वो पेपर में आने वाली लिस्ट नहीं है, वो अलग है। ये हमने इसमें इसलिए नहीं रखी है, कारण है कि इसको बहुत लोग कॉपी करते हैं इस बुक को, तो हम नहीं चाहते थे कि ये कॉपी हो। कुछ ऐसा कंटेंट है जो बड़ी मेहनत से हम इकट्ठा करते हैं, तो वो लिस्ट आपको मैं पर्सनली व्हाट्सएप पे शेयर करूंगा, ग्रुप में आ जाएगा। प्लीज धक्के से फालतू में फॉरवर्ड ना करें, कोई जरूरत में है तो उसको करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फालतू में फॉरवर्ड नहीं करना उसको। समझ आ गया सबको या नहीं है? अरे बोलो हाँ है ना। क्वेश्चन नंबर 21 भी इसी तरह का है, थर्ड टाइप का। देखो क्वेश्चन नंबर 21 ध्यान से देखो, है ना। 23 भी इसी तरह का है। 25 नहीं है, 25 तो सिंपल एक सेंटेंस है ना, people are moving from rural to big cities. 25 तो नहीं है इस तरह का, 25 तो फर्स्ट टाइप का है। अरे बोलो। अच्छा 25 का मेन टॉपिक बताओ फिर। रूरल एरियाज भी हो सकते हैं, बिग सिटीज भी हो सकता है। अर्बन माइग्रेशन क्या होता है या अर्बनाइजेशन क्या होता है, पता है किसी को? शहरीकरण क्या होता है? शहरीकरण हिंदी में तो ठीक है, बट अर्थ क्या होता है इसका? What is the meaning of urbanization, या जिसको अपने हिंदी, सॉरी हिंदी में कह देते हैं शहरीकरण। नहीं नहीं, सिंपल है, इतना इतना कॉम्प्लिकेटेड मामला ही नहीं है। ये क्वेश्चन में शहरीकरण के ऊपर, इसका मेन टॉपिक अर्बनाइजेशन है। वैसे आप पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो ध्यान से, आपको समझ आएगा क्या होता है। लोग जो हैं वो मूव कर रहे हैं, कहां से कहां, गांवों से निकल रहे हैं और कहां पे शहरों की तरफ जा रहे हैं। तो विलेजेस से उठकर कहां जा रहे हैं, अर्बन एरिया में जा रहे हैं। इस चीज को कहा जाता है अर्बनाइजेशन। क्या कहा जाता है? अब देखो मैं ये क्यों बता रहा था आपको, एक 8 बैंड वाला बच्चा इसका मेन टॉपिक लिखेगा रूरल एरियाज या बिग सिटीज, नहीं 8 वाले 8 हिस्से भी आ जाते हैं, लेकिन एक 9 बैंड वाला बच्चा इसका मेन टॉपिक लिखेगा अर्बनाइजेशन। समझ आ रहा है कुछ कि नहीं? अगर आपको ये समझ आ जाए कि पूरा क्वेश्चन है किस चीज के बारे में, मुझे समझ आ गया सर ये क्वेश्चन अर्बनाइजेशन के बारे में है, तो आप अपनी तरफ से भी एक ऐसा वर्ड मेन टॉपिक बना सकते हैं जो इसमें लिखा ही नहीं है कहीं पे। फिर समझ आ रहा है कुछ कि नहीं आ रहा? पर ये रिस्क सिर्फ तभी लेना जब समझ आए, कहीं ऐसा मतलब फोकट में वो कहते हैं ना भी मजे लेने के लिए कि मैं करके दिखाता हूँ, तो करके आप तो क्या दिखाओगे, पियर्सन वाले ऐसा करके दिखाएंगे जो देखा नहीं जाएगा आपसे। तो कोशिश करना कि ज्यादा तेज मत बनना। अगर क्लियरली पता है कि इसको ये कहा जाता है, जैसे उसमें लिखा हो कि आजकल बहुत सारे लोगों को जॉब नहीं मिलती है, तो जॉब नहीं मिलना अनएम्प्लॉयमेंट इसका मेन टॉपिक है।
है ना। तो मुझे पता है कि इसका अनएम्प्लॉयमेंट है तो मैंने लिख दिया, लेकिन अगर आपको नहीं समझ आया तो चुपचाप पूरा लिखो और बाकी उसी में से उठाओ दो वर्ड, उसको अपना मेन टॉपिक बनाएंगे। हाँ जी,
इतना नहीं लिख सकते rural areas to big cities.
Rural areas to big cities लिख सकते हैं, हाँ ये इतना बड़ा मेन टॉपिक भी हो सकता है, चार पांच वर्ड का मेन टॉपिक हो सकता है, पूरा सेंटेंस मेन टॉपिक नहीं हो सकता, बस इतना ध्यान रखना। क्लियर है सबको? तो ये हो गया हमारा topic sentence and main topic. अभी तक आपने दो चीजें तो सीख ली हैं। अब तीसरा जो आखिरी पॉइंट बचा है उसको हम कहते हैं आइडियाज। आइडियाज का मतलब ये हुआ कि जो आपका मेन टॉपिक है उसके रिगार्डिंग दो आइडियाज आपको ढूंढने हैं। एक तो उसका फायदा ढूंढना है और एक उसका क्या ढूंढेंगे आप, नुकसान कह लो, डिसएडवांटेज कह लो, जो भी कह लो, है ना। फायदा, अब देखो कई बार ऐसा होता है कि बड़ा आसान हो जाता है, जैसे मैं आपसे पूछूं विदेश जाकर पढ़ने का फायदा क्या है और नुकसान क्या है, तो बताओ विदेश जाके पढ़ने का फायदा क्या है? अरे क्या प-, जा रहे हो तुम सारे, तो सिंपल हो, एक एक बताओ सारे, ऐसे नहीं। हाई एजुकेशन तो इंडिया में भी मिल जाती है, विदेश क्यों जा रहे हो?
सर एक नया कल्चर
नया कल्चर, चलो एक new culture,
New technology.
New technology, new technology तो इंडिया में भी है वैसे तो, चलो कोई नहीं, न्यू कल्चर भाई एक ही चाहिए अपने को, क्यों टेंशन लेनी। नुकसान, बेटर लोग, अच्छा कानून अच्छा है वहां, अच्छा मुझे लगा लोग, लोग तो इंडिया के अच्छे हैं भाई। अच्छा नुकसान क्या है विदेश जाने का? घर से इंग्लिश में बताओ, घर से दूर को इंग्लिश में क्या कहेंगे? Away from home. Home sickness सुना है कभी? क्या होती है होम सिकनेस? घर से दूर रह के जो आप तंग होते, परेशान होते, टेंशन होती, दुखी रहते हैं, बाथरूम में जा जाके रोते हैं, उसको होम सिकनेस कहते हैं। समझ आ गया सबको? पर अपने खैर और बताओ एक अच्छा आइडिया, ये तो विदेश जाके पढ़ने का फायदा, आप तो विदेश जाने का नुकसान बताने लगे, विदेश जाके पढ़ने का नुकसान बताओ। वहां पे
ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਸਰ ਕਲਚਰ।
कल्चर उधर लिख दिया, उधर तो फायदे में लिखा कल्चर, अब नुकसान में कल्चर कैसे लिख? फीस ज्यादा है, हाँ ठीक है, ये लिख सकते हैं हायर फीस। फीस कह दो या एक्सपेंसेस ज्यादा है ये कह दो ना, रहने का भी ज्यादा हो जाता है, खाने पीने घर पे रहें तो सस्ता ही बहुत है काम, वहां जाएंगे तो महंगा होगा। तो मुझे एक फायदा और एक नुकसान मिल गया। कान खोलकर तीन बातें ध्यान रखना, आइडिया जब भी चुनो तो तीन बातें उसके बारे में आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। पहली बात, कोई आइडिया तगड़ा नहीं है, कोई आइडिया माड़ा नहीं है, बस आइडिया आइडिया होता है। तो कोई भी ऐसा मत सोचना ये क्या बात, नया कल्चर, ये कोई आइडिया थोड़ी, इससे अच्छा आइडिया तो है कि वहां पे बेटर जॉब अपॉर्चुनिटी। अब किसी के मन में हो सकता है वहां पे पढ़ने से ज्यादा जॉब मिलती है, तो ये बाकायदा ये भी एक फायदा है, लेकिन इसको भी नकारा नहीं जा सकता। छोटा फायदा बड़ा फायदा कुछ नहीं है। आप IELTS में होता है, PTE में ऐसा कुछ नहीं है, PTE में सेम है सारे। समझ आ रहा है सबका, नहीं आ रहा? पहला पॉइंट क्या याद रखना है कि कोई फायदा या नुकसान बड़ा नहीं होता और कोई फायदा नुकसान छोटा नहीं है। दूसरी बात ये ध्यान रखना कि जितना छोटा होगा आइडिया उतना अच्छा होगा आइडिया। मतलब एक जगह पर आपको तीन वर्ड लिखने पड़ रहे हैं, एक जगह पे दो से काम चल रहा है तो दो वाला लिखो। समझ आ रहा है सबको या नहीं आ रहा? एक जगह पर दो लिखने पड़ रहे हैं, एक से एक ही से काम चल रहा है तो एक वाला आइडिया लिखो, एक वर्ड वाला आइडिया। कोशिश करो कि आपका आइडिया जितना छोटा होगा उतना अच्छा है, उतना बेहतर है। समझ आ रहा है सबको या नहीं आ रहा? तीसरा और आखिरी पॉइंट मैं यहाँ पे लिख देता हूं क्योंकि आप लोग भूलेंगे आइडियाज के बारे में। तीन बातें ideas. Number one, every idea matters, सब आइडिया की औकात है मार्केट में। दूसरा, शॉर्ट इज स्वीट, जितना ज्यादा छोटा आइडिया होगा उतना अच्छा आइडिया होगा। तीसरा, स्टार्ट विद हायर, लोअर और एडजेक्टिव। ये थोड़ा मुश्किल होगा समझना, लेकिन मैं समझा देता हूँ। कोशिश करो कि आपका आइडिया जो है उसकी स्टार्टिंग जो पहला अक्षर है, मान लो दो वर्ड का आइडिया है तो उसका जो पहला अक्षर है, जैसे यहाँ पे मैंने क्या लिखा था हायर फीस, तो ये हायर से स्टार्ट हो या फिर किससे स्टार्ट होना चाहिए, लोअर से या फिर किसी एडजेक्टिव से। जैसे मान लो एक एडजेक्टिव आ सकता है बिग सिटी, एक फायदा है। मान लो यहाँ मैंने कहा आ, न्यू कल्चर, जैसे ये लिखा हुआ है, देखो अब न्यू क्या है इस कल्चर का एक एडजेक्टिव है, समझ आ रहा है? तो ये भी एक अच्छा आइडिया हो सकता है। उधर मैंने क्या लिखा था याद रखो, ये लिखा हुआ है मोर या हायर फीस, तो ये हायर भी क्या है उस लिस्ट में है। देखो हायर लोअर, इसकी जगह पे लेस हो सकता है, हायर की जगह पे मोर हो सकता है, ग्रेटर हो सकता है, मतलब ऐसे वर्ड से स्टार्ट करो। क्योंकि अक्सर देखो होता क्या है, आप लोग जब आइडिया ढूँढने जाते हैं तो कई बार हमारे पास एक पूरी लाइन बन के आ जाती है। जैसे मान लो फॉरेन जाने के एक आइडिया है, मेरे पास फायदा है कि वहां पर जाकर we can meet with our friends, कईयों के मान, या वी कैन मीट, या we can learn English language, कईयों के मन में आइडिया है। अब we can learn English language कितने वर्ड हो गए, छह सात वर्ड हो गए, इतना बड़ा आइडिया नहीं चलेगा, इसको छोटा करो। तो जैसे मान लो आपने कहा लर्न इंग्लिश लैंग्वेज, तो ये नहीं चलेगा क्योंकि लर्न एक वर्ब है, लर्न क्या है, एक वर्ब है। तो आप ऐसा कह सकते हैं, इसको अगर बनाना ही है तो आप ऐसा कह दो higher chances of learning English, अगर आप ई आर वाले वर्ड से स्टार्ट करोगे तो ये आइडिया हमारे template में परफेक्टली फिट होगा। आप ऐसे समझ लो कि इसको हमारे template से कनेक्ट करने के लिए जो जैक लगेगा ना, जैसे कीबोर्ड माउस का जैक होता है, इसका जैक जो है वो ये वाले वर्ड्स हैं। या तो आप किसी एडजेक्टिव से स्टार्ट करो या फिर आप हायर या लोअर से स्टार्ट करो। समझ आ रहा है कुछ के नहीं आ रहा? आपका आइडिया वैसे भी बहुत अच्छा हो सकता है, लेकिन अगर आप इससे स्टार्ट करोगे तो ये template में परफेक्टली फिट हो जाएगा। अरे समझ आया कुछ के नहीं है? तो कभी भी कोई भी क्वेश्चन आए उसका फायदा नुकसान सोचना है। सबसे पहले ये देखो कि कोई चीज बढ़ रही है क्या, बढ़ रही है तो उसके लिए हायर, कोई चीज कम हो रही है ये भी एक फायदा नुकसान हो सकता है। जैसे मान लो मैं कहूँ कि पॉपुलेशन का एक फायदा बताओ, पॉपुलेशन बढ़ने का फायदा, तो पॉपुलेशन बढ़ने का फायदा होता है कि इससे इकोनॉमी ज्यादा बढ़ती है। किसी भी देश की पॉपुलेशन ज्यादा तो इकोनॉमी भी डेवलप होती है उससे, तो आप लिख सकते हैं फायदा हायर इकोनॉमी। पॉपुलेशन का एक नुकसान है कि उससे जॉब कम हो जाती है। अरे बोलो हाँ है ना, भी बंदे तो जॉब तो उतनी है, बंदे बढ़ रहे हैं, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, इधर नुकसान में क्या लिखोगे, लेस या लोअर जॉब अपॉर्चुनिटी। अरे समझ आया कुछ कि नहीं? तो फायदा नुकसान जब भी सोचो तो किसी चीज के बढ़ने या कम होने की टर्म में सोचना, इस वजह से आपको template में फिट करना आसान हो जाएगा। अरे समझ आया कुछ कि नहीं आया?
Yes, sir.
शायद अब आपको समझ आ रहा होगा Method 1 क्यों मुश्किल है। Method 1 में ये दोनों मुश्किल नहीं है, Method 1 को ये मुश्किल बनाता है आइडियाज, है ना, तो ये ढूंढना मुश्किल है। और आइडियाज में भी ये दोनों स्टेप मुश्किल नहीं है, तीसरा जो है ना ये थोड़ा कंफ्यूज कर देता है अक्सर। कोई बात नहीं, अपने 12-15 क्वेश्चन करेंगे आज, आज इसी के ऊपर है, अपने कोई टेंशन नहीं है, तो आपको अपने आप समझ आएगा कि कब हायर लोअर ये कैसे काम करते हैं सारे। सेट हो सारे? एक बार ये आइडियाज के बारे में ये तीन बातें लिख लो और फिर उसके आइडियाज नोट कर लो। मैं कुछ और क्वेश्चंस के आइडियाज भी बनवा देता हूँ। हो गया, अपनी येलो बुक निकाल लो, क्वेश्चन नंबर 8 करते हैं एक बार, क्वेश्चन नंबर 8। सबसे पहला इसका टॉपिक सेंटेंस क्या आएगा, तो मेरे ख्याल से काफी हद तक क्लियर होगा आपको टॉपिक सेंटेंस। पहली लाइन जो है इसकी वही हमारा टॉपिक सेंटेंस है। तो पहली लाइन में लिखा हुआ है द एडवांस्ड मेडिकल टेक्नोलॉजी, तो मैं कह सकता हूँ द एडवांस से लेकर कहाँ तक है ये, ह्यूमंस लाइफ, तो यहाँ तक का पूरा खेल है। इसके बाद जब बात आएगी मेन टॉपिक के बारे में, तो मेन टॉपिक जो है ना वो आएगा, इसी में से कुछ ढूंढना पड़ेगा। तो हमने द एडवांस्ड मेडिकल टेक्नोलॉजी, ये हमारा मेन टॉपिक। अब इसके नीचे ऐसे एरो बना के हमने एक फायदा लिखना है इसका और एक नुकसान लिखना है। एडवांस मेडिकल टेक्नोलॉजी, अब देखो फायदा नुकसान सोचने के लिए पहले अर्थ समझना पड़ेगा कि हमारे आज से 10 साल पहले या 20 साल पहले की बात करें तो मेडिकल टेक्नोलॉजी मतलब बीमारियों का इलाज करने की जो टेक्नोलॉजी थी उतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन आजकल हमारी टेक्नोलॉजी बहुत डेवलप हो चुकी है। अच्छा, डेवलप हुई है कि डेवलप हुई है?
डेवलप हुई है, याद है ना, कुछ दिन पहले बताया था आपको। तो ये डेवलप हो चुकी है जिसकी वजह से आज बेहतर इलाज हो पा रहे हैं। तो एक फायदा भी होगा लेकिन एक नुकसान भी सोचना पड़ेगा। देखो ये एक अच्छी चीज है, इसका नुकसान भी सोचना पड़ेगा, ये ध्यान रखना। कई बार बच्चों को लगता है कि नुकसान क्यों सोच रहे हैं हम, ये तो एक अच्छी चीज है, तो धक्के ही है, सोचना ही पड़ेगा आपको, कुछ भी हो जाए। तो पहले फायदा बताओ इसका क्या होगा, एडवांस मेडिकल टेक्नोलॉजी का फायदा
मतलब ट्रीटमेंट
क्या कम हो गया? हाँ, बीमारियां कम होगी तो लेस है ना। देखो कोई चीज कम या ज्यादा यही सोचना है अपने को, लेस डिजीज कह लो या आप कह दो बेटर क्या ट्रीटमेंट कह दो, बेटर ट्रीटमेंट हो गया। और क्या कह सकते हैं, लंबी लाइफ हो चुकी है तो लॉन्गर कह दो, लॉन्गर लाइफ। ये कैसा लग रहा है और समझ आ रहा है कुछ कि नहीं? मैं हमेशा एक सवाल बच्चों से पूछता हूं, आपको शायद ये थोड़ा अजीब लगेगा। मान लो अपने आज से हजार साल पहले चलते हैं, एक हजार साल पहले जब ऋषि मुनियों का टाइम हुआ करता था, जब लोगों के पास ये दही बल्ले, टिक्की, गोलगप्पे ये नहीं हुआ करते थे, पिज्जा नहीं था तब चलन में, बर्गर नहीं था। Do you think कि उस समय पर लोगों की लाइफ लंबी होती थी या आज लोगों की लाइफ ज्यादा लंबी है?
पहले वाली ज़्यादा
पहले ज्यादा लंबी थी लाइफ। कितने साल जीते होंगे लोग तब? एवरेज बात कर रहा हूं मैं, ऐसा नहीं कि आप बताओ एक बंदा था वो जी सौ नब्बे तब सारे जीते, डेढ़ सौ कह रहे हैं कहीं तो भैया, डेढ़ सौ तो कहाँ, डेढ़ सौ।
सौ नब्बे
मुझे ना बड़ा धक्का लगा, मैंने भी जब पहली बार ये सुना कि ऐसा नहीं है। आप अगर ग्राफ देखेंगे लाइफ एक्सपेक्टेंसी का तो आप देखेंगे कि दुनिया की लाइफ एक्सपेक्टेंसी और भारत की लाइफ एक्सपेक्टेंसी लगातार बढ़ रही है। आप जिस समय की बात कर रहे हैं, हम सारे जिस समय की बात कर रहे हैं, वो एक ऐसा समय था जब अगर खेत में काम करते किसी को सांप डस गया तो बस खत्म है खेल। कोई टोका मशीन के साथ काम कर रहा है, उंगली कट गई, उसकी उंगली के साथ इन्फेक्शन बढ़ गया, दवाई क्या होती थी, हार्ट अटैक, पता ही नहीं जी बापू जी रात में सोए थे, पता ही नहीं सुबह उठे ही नहीं, तो वो क्या हो गया, वो हार्ट अटैक आ गया। आजकल आप आपकी खुद की रिश्तेदारी में देखना, एक दो बंदे पक्का होंगे जिनको एक दो हार्ट अटैक आए और अभी भी वो जिंदा मस्त घूम रहे हैं, शादी ब्याह में मस्त खा रहे हैं। क्यों खा रहे हैं? क्योंकि डॉक्टर्स ने बचा रखा है उनको। दिल निकाल के बाहर उसमें स्टंट डाल के अंदर फिर फिट कर देते हैं। ये तो टेक्नोलॉजी हमारी आज की। तो अगर ऐसे बंदे, आप उम्मीद कर सकते हो कि आज से हजार साल पहले कोई धड़ इतनी कट जाए और बंदा जिंदा बच जाएगा? मैं तो नहीं कर सकता कम से कम। तो ये जो मेडिकल टेक्नोलॉजी है इसने लोगों की जिंदगी को लगातार लंबा किया है। बीमारियां पहले पकड़ में आ जाती हैं, बीमारियों का इलाज है हमारे पास।
है ना, लोग कैंसर जैसी बीमारी से बच के आ रहे हैं। तो मेडिकल टेक्नोलॉजी ने ये बड़ी एक विचित्र सोच, आपको जो लग रहा है कि हाँ मैंने सुना वो 600 साल जिया था, 400 साल जिया था, या तो वो कहानी है, और अगर होगा भी तो एक आधा अपवाद वो तो अभी भी मॉडर्न लाइफ में भी आपको ऐसा मिल जाएगा जो आपके कोई ना कोई रिश्तेदारी में होता है जो 100 साल से ऊपर जिंदगी जी गया, तो ऐसे लोग होते हैं। बट द पॉइंट इज कि एवरेज बंदे की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो बहुत बढ़ चुकी है। सो द पॉइंट इज कि इसने क्या किया है, हमारी जिंदगी को फायदा क्या दिया, जिंदगी हमारी क्या हो चुकी है, लंबी हो चुकी है मेडिकल टेक्नोलॉजी की वजह से। लेकिन इसके कुछ नुकसान भी होंगे, तो बताओ नुकसान ढूंढो। मुश्किल यही है, एक अच्छी चीज की मृत्यु दर कम होना नुकसान थोड़ी है यार, ये तो फायदे की चीज है, लोग कम मर रहे हैं, ये तो पॉपुलेशन, हाँ ये कह दो हायर पॉपुलेशन एक नुकसान है।
मृत्यु दर घट पॉपुलेशन बढ़ रही है।
शब्द ध्यान से चुनने पड़ेंगे आपको, हायर पॉपुलेशन और रेडिएशन, हायर रेडिएशन, ऐसे ही जो भी आप कहें, मैं कह रहा हूँ कोई गंदा आइडिया तो है ही नहीं ना, सब ठीक है।
पैसा खर्च
हाँ मोर मनी, समझ आ रहा है कुछ कि नहीं आ रहा? ज्यादा पैसा लगता है। हर बार मैं स्टार्टिंग किससे कर रहा हूं, किसी ना किसी less, better, higher, longer, more ऐसे वर्ड से स्टार्ट कर रहा हूं। और क्यों कर रहा हूं? ताकि ये हमारे template में बड़े आसानी से फिट हो जाए। और समझ आ रहा है? अब एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, सेम काम आपको करना है। क्वेश्चन मैं इजी से ढूंढूंगा पहले आपके लिए, बाद में धीरे धीरे लेवल अपने आप करेंगे। आप लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25, 2 मिनट है आपके पास। टॉपिक सेंटेंस मुझे पता है, मेन टॉपिक लिख लो इसका, और एक फायदा और एक नुकसान लिख देना। हम्म, क्वेश्चन नंबर कौन सा, 25 था ना आपका। मेन टॉपिक क्या होगा इसका?
अर्बनाइजेशन।
अर्बनाइजेशन, बिल्कुल, या फिर migration from rural to urban area, या फिर आप कह सकते हैं rural area to big city, इतना बहुत है। अच्छा ये ध्यान रखना, एक पॉइंट और मैं बता दूं, कई बार ऐसा होता है ये क्वेश्चन में कि मान लो एक सवाल आया जिसमें पूछा गया कि आजकल बहुत सारे बच्चे, मैनी चिल्ड्रन फॉरेन एजुकेशन करते हैं इन ए न्यू लैंग्वेज, नई भाषा के लिए फॉरेन में जाके पढ़ते हैं। मान लो एक ऐसे मैं रैंडम, ऐसा आएगा नहीं पर मैं बना रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे विदेश जाके पढ़ते हैं, फॉरेन एजुकेशन करते हैं, क्या करने के लिए? नई भाषा सीखने के लिए। अब ये टॉपिक सेंटेंस है आपका, ये ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपके पास तीन ऑप्शन है, मेन टॉपिक आप बना सकते हैं नई भाषा को, न्यू लैंग्वेज आपका मेन टॉपिक हो सकता है, अरे बोलो हाँ है ना। फॉरेन एजुकेशन भी मेन टॉपिक हो सकता है। हो सकता है कोई मेरे जैसा लल्लू उसको लगे कि बहुत सारे बच्चे होने का फायदा नुकसान बता देते हैं, गोली मारो अपने, इसको मेन टॉपिक बना देते हैं। अच्छा ये चीज हमने टेस्ट कर रखी है, कोई फर्क नहीं पड़ता, स्कोर आपका इस पे भी उतना आएगा, इस पे भी और इस पे बराबर आएगा।
फर्क तब पड़ता है जब आप, गलती सबसे बड़ी ये है कि आप मेन टॉपिक इसके अंदर से ना उठाएं, तब दिक्कत आ जाती है। कई बार बच्चे क्या करते हैं कि जैसे ये वाली लाइन अपना मेन टॉपिक, टॉपिक सेंटेंस है और मेन टॉपिक इसमें से उठा लेते हैं, तो वो गलत है। समझ आ रहा है सबको? अगर आपने इसमें उठाया होगा, अब कहीं ऐसा ना हो जाए कि जब आपने मेन टॉपिक मान लो उठा लिया, बहुत सारे बच्चे होने का क्या फायदा है। मान लो एक बार मैं रैंडम एग्जांपल कि ये आपने मेन टॉपिक बनाया मैनी चिल्ड्रन, तो आपको फायदा नुकसान, अब ऐसा ना हो कि फायदा नुकसान आप इसका लिख रहे हैं, फायदा नुकसान भी बच्चों, जब आपने मेन टॉपिक उठा लिया तो फिर क्वेश्चन को पढ़ना छोड़ दो, फिर उस मेन टॉपिक के ऊपर ही फोकस करो। जैसे आज वाला क्वेश्चन जो अभी आप कर रहे हैं, इसमें है कि रूरल एरिया से शहरों में, बिग सिटीज में लोग जा रहे हैं। आपने अगर अपना मेन टॉपिक रूरल एरिया को बना लिया तो फिर आपको रूरल एरिया में रहने के फायदे नुकसान बताने हैं, कहीं फिर आप माइग्रेशन के फायदे नुकसान मत बताने लग जाना। समझ आ रहा है कुछ के नहीं आ रहा? बिग सिटीज उठा लिया तो फिर बिग सिटीज के फायदे नुकसान, अगर आपने अर्बनाइजेशन उठाया फिर वो माइग्रेशन के फायदे नुकसान बताने। आपका मेन टॉपिक डिसाइड करेगा कि फायदे नुकसान किसके आएंगे। जब मेन टॉपिक उठ जाए उसके बाद क्वेश्चन को पढ़ना बंद कर दो, क्वेश्चन में अब कुछ नहीं रखा, सिर्फ मेन टॉपिक पे फोकस करो। आया समझ कुछ कि नहीं आया? कि कहीं ऐसा ना हो कि आपने मेन टॉपिक बनाया मैनी चिल्ड्रन, फिर फायदा बता रहे हैं कि इसकी वजह से बेटर जॉब अपॉर्चुनिटी, तो सामने वाला पागल हो जाएगा कि ज्यादा बच्चे होने से बेटर जॉब अपॉर्चुनिटी कैसे आ रही है। आया समझ कुछ कि नहीं आया? अगर इसको मेन टॉपिक बनाया तो फिर इसके फायदे नुकसान, फिर बहुत सारे बच्चे हैं, कम बच्चे हैं, उसका कोई लेना देना नहीं है। तो मेन टॉपिक सोच समझ के बनाना, उसी के बारे में पूरा ऐसे लिखना है आगे। करो कंटिन्यू। अब कर दिया, क्या बनाया मेन टॉपिक आपने? अर्बनाइजेशन। मान लो एक बार ये है, फायदा क्या होगा अर्बनाइजेशन का?
Better
बेटर लाइफस्टाइल या बेटर जॉब अपॉर्चुनिटी, बहुत अच्छी बात है, अच्छे आइडिया हैं दोनों। नुकसान क्या है?
less culture.
लेस कल्चर, और कुछ? हायर क्या? हायर एक्सपेंस, बिल्कुल सही है। और हायर पोल्यूशन, ये अच्छा आइडिया है। बस कोई भी एक ही चाहिए अपने को। कैसा लग रहा है? इजी है काम, पक्की बात है। अब देखो कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन ऐसा आ जाता है जिसमें हमारे पास फायदा नुकसान होता ही नहीं है, ये एक साइड होती है एक नहीं होती। जैसे मान लो पेपर में क्वेश्चन आया, मैं एक क्वेश्चन और देता हूँ, let's see three, question number twenty three open करो। अब इसमें मेन टॉपिक होगा एजुकेशन या हेल्थ में से कोई एक। मान लो आपने एजुकेशन को मेन टॉपिक बनाया, अब एजुकेशन के फायदे तो बहुत हैं, है या नहीं है? एजुकेशन बेटर जॉब अपॉर्चुनिटी भी है, एजुकेशन का एक फायदा है बेटर लाइफस्टाइल भी है, एजुकेशन से लाइफस्टाइल भी अच्छा होता है, होता है कि नहीं होता? एजुकेशन का और भी बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन एजुकेशन का नुकसान बताना पड़ेगा अब आपको। क्या बताओगे एजुकेशन का क्या नुकसान है? व्हाट डू यू थिंक, क्या हो जाता है?
नहीं, कुछ और सिंपल भाषा में बताओ। एजुकेशन का नुकसान। पेपर में एक बार मेरे क्वेश्चन आया था, रनिंग के ऊपर था, भागने का, भागने का नुकसान ढूंढना पड़ा था मुझे, भागने का, रनिंग करने का क्या नुकसान हो सकता है? तो हायर रिस्क ऑफ इंजरी मैंने लिखा था उसमें, तो चल जाएगा ऐसे कुछ भी। मैं बस आपको इतना कहना चाहता हूं कि कुछ भी टुच्चे से टुच्चा आइडिया भी आए वो भी लिख देना ऐसे क्वेश्चन में। एजुकेशन का एक नुकसान होता है कई बार वेस्टेज ऑफ टाइम, तो मेरा आइडिया बनेगा wastage of time, wastage of time हो जाता है इसमें। अब आप बोलेंगे ये क्या बात है, एजुकेशन से वेस्टेज ऑफ टाइम कैसे हो सकता है? होता मेरा बस है भैया, मेरे लिए वेस्टेज ऑफ टाइम है, समझ आ रहा है? या मोर वेस्टेज ऑफ टाइम। अच्छा, expensive, more expense, higher expense, ये लिख दो। जब आप पढ़ाई कितनी खर्चीली है, दसवीं के बाद जितना खर्चा एमए करने तक का होता है उतने खर्चे में बंदा बिजनेस स्टार्ट कर ले, एमए जितने साल में होगी तब तक बिजनेस अपना स्टैंड कर लेगा, जितने मर्जी पैसे कमा ले। तो पढ़ाई करनी क्यों है, छोड़ो पढ़ाई, मतलब मैं मना नहीं कर रहा, करनी है पढ़ाई सबको, लेकिन मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है। आप कोई भी आइडिया लिखें ठीक है, बस वो आइडिया जस्टिफाइबल होना चाहिए। आपसे कोई पूछे आप उसको जस्टिफाई कर पाए तो दैट्स इट, वो आइडिया सही है। हाँ जी,
नुकसान है कुछ हायर का।
हायर कंपटीशन भी एक अच्छा नुकसान है, एजुकेशन का एक नुकसान है हायर कंपटीशन, बिल्कुल सही बात है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी आपको बताता हूँ। भारत में अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, अभी पता होगा आपको, है ना, यहाँ बहुत सारे, कितनी है वैसे अनएम्प्लॉयमेंट? अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है ये पता ना, कितने परसेंट लोगों के पास जॉब नहीं है। तो मैं एक आइडिया, एक एग्जांपल देता हूँ आपको। भारत में अनएम्प्लॉयमेंट कितनी है, एक अंदाजा आपको लगाना है, चार ऑप्शन मैं दे रहा हूँ आपको इनमें से। ए है कि दस परसेंट से कम है, बी कह रहा है दस से लेकर पच्चीस परसेंट, सी कह रहा है पच्चीस से पचास, डी कह रहा है पचास से ऊपर। A B C D, what do you think, कौन सा वाला सही होगा? भारत में कितनी अनएम्प्लॉयमेंट रेट है? ए वाले हाथ उठाना एक बार, बी वाले, सी वाले, डी वाले। तो इनको लग रहा है कि भारत में सबको डी वाला लग रहा है कि भारत में पचास परसेंट लोग अनएम्प्लॉयड हैं। करेक्ट आंसर है ए। भारत की अनएम्प्लॉयमेंट रेट लगभग साढ़े पांच परसेंट है। ये अभी कुछ समय पहले छह के आसपास पहुंची थी, तब बड़ा रोड़ा पड़ गया था, मोदी जी ने ये कर दिया है, मोदी ने ये कर दिया। तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट वो नहीं है जो आप सोच रहे हैं। आपको लगता है कि हर जो बंदा सड़क पे घूम रहा है वो अनएम्प्लॉयड है। अनएम्प्लॉयमेंट के तीन पैमाने भी, बंदा उसके पास एबिलिटी है, पढ़ाई कर रखी उतनी, दूसरा वो काम करना भी चाहता है, फिर तीसरा उसको काम नहीं मिल रहा है, तब उसको अनएम्प्लॉयड काउंट करते हैं। पहला एबिलिटी है, किसी ने पढ़ाई नहीं की, अब आप उसको बोले अनएम्प्लॉयड है बेचारा, तो अनएम्प्लॉयड नहीं है, सरकार उसको अनएम्प्लॉयड नहीं गिनती। सेकंड, किसी ने पढ़ाई करके एक अपनी नाई की दुकान खोल ली, अब उसको टेंशन नहीं, वो कहता मैं की लेना नौकरी, तो हर सरकारी नौकरी वाला बंदा ही एम्प्लॉयड थोड़ी है। बाकी अनएम्प्लॉयड कौन है? जिसके पास पढ़ाई भी है प्लस काम करने की इच्छा भी है प्लस जॉब नहीं है, तो उसको अपने क्या कहते हैं, अनएम्प्लॉयड। तो पढ़ाई जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा देती है, ये भी कह सकते हैं आप, नुकसान है। जितने ज्यादा लोग पढ़ते हैं उतने अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता है।
ये है फायदे नुकसान। अभी आपको शायद इतना समझ आ गया होगा कि कोई भी सवाल आए उस सवाल में से तीन चीजें उठानी है। सबसे पहला क्या उठाना है? टॉपिक सेंटेंस, दूसरा क्या उठाना है? मेन टॉपिक, और तीसरा क्या उठाना है? आइडिया। शायद आपके मन में थोड़ा सा इसकी कसक अभी भी रह रही होगी कि ये इसको कैसे करना है, तो इसके बारे में जब आप आइडियाज आपको मिल जाएंगे, पीडीएफ शेयर हो जाएगी, उसके बाद मैं इसके बारे में बात करूंगा। ये आज नहीं करेंगे, कल करेंगे इसका डिस्कशन। तो फिलहाल पॉइंट इतना सा है, जब इतना मिल जाए सब कुछ आपने, ये एक ना एफिल टावर सा बन जाएगा आपका। एफिल टावर कैसे बनेगा? टॉपिक सेंटेंस लिखा हुआ है, उसमें से मेन टॉपिक निकला हुआ है, उसके दो पैर हैं, एक तरफ लिखा फायदा और एक तरफ क्या लिखा हुआ है, तो ये एक दिख नहीं रहा टावर जैसी स्ट्रक्चर है इसकी। तो ये टावर जब आपका बन जाए तब आप अपना template टाइप करना शुरू करेंगे। अब टिपिकली नॉर्मल कंडीशन में ये टावर आपका डेढ़ से दो मिनट में बन जाना चाहिए। जैसे क्वेश्चन दिखा डेढ़ मिनट में टावर आपका डेवलप हो जाएगा। समझ आ रहा है? पूरा क्वेश्चन करने के लिए कितना समय होता है? बीस मिनट का समय होता है। तो बीस मिनट में से डेढ़ मिनट गए तो पीछे साढ़े अठारह मिनट जो बचे उसमें से अराउंड नौ से लेकर ग्यारह मिनट आपको टाइपिंग में लगते हैं। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड ग्यारह मिनट को पार कर रही है तो फिर अभी बहुत मेहनत करनी है। पहले टाइपिंग पे मेहनत करो। अगर आप अपनी टाइपिंग ऐसे करते हैं, एक एक वर्ड ढूंढ के कहाँ गया एस, कहाँ गया पी, ऐसे ऐसे करते हैं, डांस सा चलता रहता है ऐसे ऐसे वाला आपका, तो फिर थोड़ा सा काम आपको करना है, एफर्ट करना पड़ेगा। ऑन एन एवरेज एक नॉर्मल बंदा जो है, जो PTE करते हैं तैयारी, तो वो ग्यारह मिनट के आसपास अपना ऐसे टाइप करते हैं। हाँ, दोनों हाथों से करनी पड़ेगी टाइपिंग। उंगलियां, सारी उंगलियां मत यूज करो चाहे तो। जैसे मैं, मैं भी टाइपिंग करता हूँ, मैं अब अभी करके दिखा दूंगा, या वैसे भी आप कभी मुझे वहां पे मैं लिख रहा हूँ देखना, तो मैं ये वाली फिंगर इन दोनों का इस्तेमाल या स्पेस के लिए अंगूठा, तो ये फिक्स है, तो दो हाथ दोनों यूज करने पड़ेंगे आपको। इसके लिए बड़ा सिंपल सा काम है, अपना एक पीसी लैब में फिक्स करो, वहां पर एक सॉफ्टवेयर टाइप मास्टर, आपको नहीं करना है तो लैब में किसी भी टीचर को बोल देना, वो कर देंगे, वो डाउनलोड करो, इस पे Practice किया करो, पंद्रह बीस मिनट दिन में लगाओ इस पे, टाइपिंग अपने आप फास्ट हो जाएगी। इससे दस बारह दिन करोगे अपने आप सेट हो जाएगा। और template को बार बार टाइप करो, नोटपैड ओपन किया करो, template टाइप किया करो, template अच्छे से टाइप होगा। राइट ऐसे एक ऐसा सेक्शन है, पेपर के बिल्कुल सेंटर में आता है ये, दो घंटे के पेपर में जब एक घंटा खत्म होने वाला होता है तब आपका राइट ऐसे चल रहा होता है। कई बार खुदा ना खास्ता आपको वॉशरूम जाना है, पानी पीना है, ये ऐसी चीजें हैं जो कि आप रीडिंग में तो कर नहीं सकते, रीडिंग में टाइम पहले से ही पूरा पूरा होता है, स्पीकिंग में भी टाइम नहीं होता, तो सिर्फ यही एक मौका होता है जहां पे अगर आप समय, जैसे मैं समय बचा लेता हूँ काफी सारा, तो फिर मैं इस समय में फ्री रहता हूँ पांच मिनट, तो मैं वॉशरूम भी जा सकता हूँ इस समय के दौरान, मैं पानी भी पी के आ सकता हूँ इस समय के दौरान। और समझ आ रहा है कुछ कि नहीं? तो राइट ऐसे को जितना कम समय में टाइप कर पाओ उतना फायदा है। और साथ में आप देखो स्पीकिंग में आपने बहुत एनर्जी लगाई, राइटिंग में आपका सारा हाथ पैर आपने चलाए पूरे। अब रीडिंग और लिसनिंग ऐसे सेक्शन है जिनमें लगातार तेजी से काम करना पड़ेगा, स्क्रीन पे आंखें जमा के रखनी पड़ेंगी, दिमाग लगातार चक्री चलेगी, गर्म होगा दिमाग आपका। तो उससे पहले थोड़ा सा रेस्ट करना जरूरी है, वो मैं चाहता हूं कि आप करें। कोशिश करना कि पांच मिनट इसमें ऐसे में बच जाएं, पांच मिनट बाहर घूम के आना, माहौल देख के आना। आप जब रीडिंग में आएंगे एक नई एनर्जी के साथ आएंगे। मेरे पेपर में मुझे कम से कम पांच सात नंबर रीडिंग में फायदा इस चीज से हो जाता है कि मैं एक ब्रेक लेके आता हूं उससे पहले। समझ आ रहा है सबको या नहीं? और वो ब्रेक मैं क्यों ले पाता हूं? क्योंकि मेरा राइटिंग की टाइपिंग स्पीड काफी अच्छी है। तो अगर आप नौ मिनट में टाइप करें या दस मिनट में करो, साढ़े ग्यारह मिनट आपके हो गए हैं। फिर ये आपको चीजें फिल करनी है, फिल करने में मैक्सिमम दो से तीन मिनट का टाइम लगता है। पीछे सात मिनट मेरे पास बच गए, तो बहुत है सात मिनट तो मस्त। समझ आया कुछ के नहीं आया? तो आराम से कर सकते हैं, सात मिनट में तो घूम फिर के आ जाओ शहर, बाहर से कुछ खा पी के भी आ जाना चाहिए, इतना टाइम होता है। <clears throat> हेडिंग डाल लो, ये तीनों लिख लिए, इसके बाद हेडिंग डालो, how to fill in template, how to fill in template. Template open कर लो सारे अपना अपना, एट बैंड वाला कर लेना, सेवन बैंड वाला नहीं करेंगे, एट बैंड वाला template करेंगे। आपकी बुक में दो template दे रखे हैं, इनमें भी फर्क समझ लेना, एक है सेवन बैंड वाला, एक है एट बैंड वाला। सेवन बैंड वाला template जो है ये तब यूज करना जब आपको टॉपिक सेंटेंस और मेन टॉपिक तो मिल जाए, लेकिन ना मिले, क्या ना मिले आपको, आइडियाज ना मिले। अगर आपको लगता है कि मेरे से आइडिया नहीं उठाए जाते, नहीं समझ आता मुझे जी, मेरे इतनी श्रद्धा ही नहीं होती मेरी, तो फिर आप मत लिखो आइडिया, तो सात बैंड आएंगे। आठ बैंड किसके आते हैं? तो जो टॉपिक और मेन टॉपिक और आइडिया तीनों चीजें उठा लेगा वो बच्चा कितना स्कोर कर सकता है, आठ बैंड कर सकता है। ठीक है, तो सात और आठ बैंड में ज्यादा फर्क नहीं है template में, देखो सिर्फ इसका फर्क है कि आइडिया आप ऐड कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे। अब क्योंकि मैंने आपको तीनों उठाने सिखाए हैं तो मैं मानता हूं आप सब ये template यूज करेंगे, उसकी नौबत नहीं आएगी। आइडिया अगर आप खुद बना पाए जैसे मैंने सिखाए तो बहुत अच्छा, अगर आप नहीं बना पाए तो मैं पूरी लिस्ट आपको दे दूंगा, हर क्वेश्चन और उसके आइडिया, बारह बारह पंद्रह पंद्रह आइडिया हमने खुद लिख रखे हैं, तो पूरी लिस्ट पीडीएफ ले लेना मुझसे, वो पीडीएफ याद कर लेना सारी। अगर आपको लगता है कि नहीं सर मैं ना तो याद कर सकता हूँ ना मेरे से खुद से बनेंगे, दोनों ही काम नहीं होते मेरे से, तो फिर तीसरा ऑप्शन है कि मैं आपको दो आइडिया फिक्स दे दूंगा, एक फायदा एक नुकसान। कोई भी क्वेश्चन आए पेपर में आपको वही लिखना है, वही फायदा लिखना है, वही नुकसान लिखना है। समझ आ रहा है? तो ये भी कर सकते हैं। पर बात ये बता दूं कि फिक्स आइडिया से स्कोर सात बैंड ही आता है।
तो वो उसके बराबर ही आइडिया ना लिखो चाहे फिक्स लिख दो, एक ही बात है। समझ आ रहा है सबको नहीं आ रहा? चलिए शुरू करते हैं। template को ध्यान से देखो, template के चार पैराग्राफ हैं। अरे बोलो हाँ है ना। पहले पैराग्राफ का नाम है इंट्रोडक्शन, क्या नाम है उसका अनुराग, क्या नाम है? इंट्रोडक्शन। दूसरे पैराग्राफ का नाम है बॉडी पैराग्राफ वन, बीपी वन। तीसरे पैराग्राफ का नाम है बॉडी पैराग्राफ टू और चौथे पैराग्राफ का नाम है कंक्लूजन। तो बीपी वन और बीपी टू जो है वो बॉडी पैराग्राफ है और बीच में, सॉरी शुरू में और लास्ट में कंक्लूजन आता है। अब ये ध्यान रखो कि बीपी वन है फायदे का पैराग्राफ, तो मतलब वो सारा एडवांटेज बताएगा, और बीपी टू जो है वो सारा नुकसान का पैराग्राफ है, मतलब उसमें हम क्या बताएंगे, डिसएडवांटेज बताएंगे। तो फायदा और नुकसान दोनों इसमें आएंगे। कैसे आएंगे, template पूरा मैं बोल के सुना रहा हूं, आप template को ध्यान से समझ लेना। सबसे पहला paragraph, in this contemporary world it is an irrefutable fact that, और दैट के बाद आपको क्या लिखना है वहां पे देखो सामने लिखा हुआ टॉपिक सेंटेंस। टॉपिक सेंटेंस कैसे उठाया जाता है मैंने आपको बता रखा है, समझ आ रहा है सबको नहीं आ रहा? मेरी सलाह है कि सबसे पहले टॉपिक सेंटेंस टाइप करना, मतलब जब आप पहले तो template पूरा टाइप करना है, एक बार ये सारा साइड में करके एक बार दोबारा से समझ लो। एक समझदार बच्चा वो है कि जब वो पहली बार template टाइप करेगा, वो जो 9 मिनट या 11 मिनट उसको लगने हैं, उस 11 मिनट के दौरान साथ के साथ ये फिल करने की कोशिश मत करना। कई बार अपने मन में आता है कि यार मैं <coughs> लगे हाथ इसमें ये जो टॉपिक सेंटेंस या मेन टॉपिक है इसको भी फिल करता जाऊं, तो ये पंगा मत लेना, क्योंकि मैंने कई बार ऐसा ट्राई किया, इसकी वजह से कंफ्यूजन बढ़ती है, कई बार अपने template भी भूलते हैं। सो, जो करेक्ट Method है, स्टेप वन है कि सिर्फ template लिखेंगे अपने, एस वन ओनली template, और template में क्या लिखेंगे साथ में ब्लैंक लिखते जाना, तो बीच बीच में ब्लैंक देते जाना, जहां जहां जगह खाली छोड़नी वहां पे ब्लैंक रखते जाना, सो that जब आप बाद में आप फिल करें तो आपको समय ना लगाना पड़े ढूंढने के लिए। जब आपने ब्लैंक छोड़े होंगे स्टेप टू में फिर आएंगे तो सबसे पहला स्टेप टू में क्या फिल करेंगे आप, टॉपिक सेंटेंस। टॉपिक सेंटेंस दो जगह पे फिल होगा, ध्यान से देखो, एक तो हो रहा है इंट्रोडक्शन में यहाँ पे, और एक आप लास्ट में बिल्कुल आखिरी में पढ़ो तो वहां पे लिखा हुआ है but I still proclaim that, और उसके बाद भी आपका टॉपिक सेंटेंस आ रहा है। अरे बोलो हाँ है ना। तो यहाँ पे दो जगह पे आपको टॉपिक सेंटेंस को फिल करना है। इसके बाद अच्छा टॉपिक सेंटेंस को कॉपी पेस्ट आप कर सकते हैं, एक बार लिखना अच्छे से चेक करना, फिर कॉपी करके पेस्ट कर देना लास्ट में, ठीक है। आगे चलते हैं। Considering this there are some analyst who hold an opinion that, यहाँ पे मेन टॉपिक आएगा। मेन टॉपिक आपको पता है क्या होता है, दो या तीन वर्ड का होता है मेन टॉपिक, और वो मेन टॉपिक आपको यहाँ पे लिखना है। ये मेन टॉपिक आपको पांच छह जगह पे रिपीट करना पड़ेगा, एक बार अच्छे से लिखना, उसके बाद इसको कॉपी कर लेना, जहां जहां लिखना है बाद में इसको पेस्ट करते जाना।
आगे चलते हैं। Main topic can be benevolent and troublesome. Benevolent and troublesome में से कोई भी नहीं लिखना। यहाँ पे एक नया वर्ड है बेनिफिशियल, तो यहाँ पे आप लिखेंगे beneficial, can be beneficial for, sorry can be beneficial to many people. Her bar beneficial लिखना है। अच्छा, अगर आप ये जो हाईलाइट किए हुए वर्ड्स हैं इनसे घबरा रहे हैं, आपको लग रहा है कि ये क्या पंगा है, तो हाईलाइट किए हुए वर्ड वो हैं जिनमें अक्सर बच्चे स्पेलिंग की मिस्टेक करते हैं। तो ये मुश्किल स्पेलिंग वाले वर्ड्स हैं, इनकी ज़्यादा टेंशन मत लेना, स्पेलिंग इनकी अच्छे से याद रख लेना, ये बार-बार आपको लिखनी पड़ेंगी। आगे बढ़ते हैं। Can be beneficial to many people. I strongly agree with the above mentioned opinion due to a notable reason. That's it. ये हमारा पहला पैराग्राफ इंट्रोडक्शन खत्म हुआ। आगे बढ़ते हैं BP one. On the one hand, there is a particular factor which affirms my agreement on the given argument. Main topic can lead to main topic, main topic ही होगा, सेम लिखना है, कलाकारी मत करना। सर मुझे इसकी जगह बिग सिटी की जगह अर्बन एरिया लिख दूं या इसकी जगह ये लिख दूं, नहीं लिखना, जो मेन टॉपिक है उसी को बार बार लिखना है। तो main topic can lead to, और लीड टू के बाद आपका फायदा, फायदा जो भी है, lead to higher education, higher ये बेटर लाइफस्टाइल जो भी है वो लिखेंगे आप यहाँ पे। क्लियर है सबको? वो जो एफ ए ब्लैंक कुछ देर का वो फायदा लिखा हुआ है, वो क्यों लिखा हुआ है ऐसा? सिंपली वही बात है कि इसको कॉपी ना करे कोई, तो हमने जानबूझ के कंफ्यूज करने के लिए ये ऐसे बना रखा है। समझ आ रहा है सबको? तो वहां पे फायदा है, वो कैन लीड टू फायदा which could be a substantial factor. For example a recent article in the Age, the Age का टी और ए कैपिटल रखेंगे अपने, could be sorry revealed that 80% of the participant of a survey agree with the aforementioned viewpoint. ये पहला पैराग्राफ यहाँ पे खत्म हो गया, इंट्रोडक्शन, सॉरी बीपी वन खत्म हुआ। बीपी वन में क्या कुछ आया, एक मेन टॉपिक आया और एक फायदा आया, सही कह रहा हूं मैं? चलिए आगे बढ़ते हैं, बीपी टू चलते हैं। On the other hand, despite the reason discussed above, there are some circumspect lest, lest के बाद यहाँ पे मेन टॉपिक आ रहा है, मेन टॉपिक आपका वही है जो आपने ऊपर लिखा था। Should pose a threat to society. Main topic can lead to, यहाँ पे क्या आ जाएगा, नुकसान आ जाएगा। तो मेन टॉपिक आपको बार बार इसमें दो बार लिखना पड़ रहा है, देखो अभी तक। तो main topic can lead to नुकसान, जैसे हायर एक्सपेंसेस ये आ जाएगा। Which is the single most significant factor behind the opponent viewpoint. No doubt this could be true up to a certain, however, it should also not be forgotten that main topic has predominantly upgraded personal professional. Main topic दोबारा आ रहा है, ये सारी लाइन सेम लिखनी है। बस बचा क्या है, आगे कंक्लूजन है, उसमें मेन टॉपिक और टॉपिक सेंटेंस अपनी जगह पे आएंगे। क्लियर है सब? ठीक है, तो हेडिंग डाल लो कॉमन मिस्टेक। अब बात करते हैं क्या गलतियां करते हो आप लोग, और ये गलतियां आप सब करते हो, मैं पहले बता रहा हूँ।
Sir in the age वाला मतलब the age capital था।
The age एक मैगजीन का नाम है, तो ये प्रॉपर नाउन है। और मैंने प्रॉपर नाउन कुछ दिन पहले आपको पढ़ाए थे कि जो पर्टिकुलर नाम होता है किसी का, उसका पहला अक्षर हमेशा कैपिटल रखा जाता है। ठीक है, चलें आगे। कॉमन मिस्टेक रेडी सारे? कॉमन मिस्टेक नंबर वन, सबसे पहली कॉमन मिस्टेक बहुत है यार, कहाँ से शुरू करूँ, चलो यहाँ से करते हैं। लिखो, changing, C H A N G I N G, changing the main topic और topic sentence, changing the main topic और टॉपिक सेंटेंस इन template. जब आप बहुत सियाने बनते हैं तो पियर्सन वाले आपको बताते हैं कि आप सियाने नहीं हैं। ये वो चीज़ है जो मैंने अपनी ज़िंदगी के दूसरे पेपर में की थी। मतलब जब मेरा 45 स्कोर आया था तो मैंने उस पेपर में ये वाली चीज़ ऐसे की थी। IELTS से आया था मैं, IELTS वालों को एक बड़ी चुल होती कि मैं आप दिखाऊं इनको वोकैब क्या होती है, तो मैंने पूरी वोकैब भर भर के डाली, पूरी अपनी तरफ से पूरा ऐसे लिखा सारा कुछ, और मेन टॉपिक रिपीट ही नहीं होने दिया। IELTS में एक पॉइंट होता है कि रिपीट हो गया ना तो नंबर कटते हैं उसके, ऐसा बोलते हैं IELTS में। तो मैंने रिपीट होने नहीं दिया। उन्होंने कहा कि बेटा फिर तू रिपीट कर ले पेपर दोबारा दे के। तो फिर दोबारा पेपर देना पड़ा, जिसमें फिर मैंने template यूज किया और उसमें स्कोर आया था 84 समथिंग कुछ। समझ आ रहा है सबको या नहीं? सो मेक श्योर कि template में सियाने नहीं बनना, राइटिंग में कम से कम सियाने नहीं बनना। समराइज रिटन टेक्स्ट में आपका बहुत ही मन करेगा रिटन टेक्स्ट में कि लाइन सेम क्यों लिख रहा हूं मैं, इसमें चेंज कर दूं ना यार, इस वर्ड की जगह तो मेरे पास एक और अच्छा वर्ड है। आप अच्छा वर्ड दिखाने जाएंगे, पियर्सन वाले आपको बोलेंगे कि नहीं मजा नहीं आया, दोबारा एक बार और करके दिखा। तो ऐसा ना नौबत आए, इसके लिए कोशिश करो कि जो लिखा हुआ है, ये एक ऐसा पेपर है जो आपसे सियाणप की, आपसे समझदारी की उम्मीद नहीं करता, इसके सामने समझदार बनना भी नहीं है। ये मैं तब कहा, कह रहा हूं जब मैंने खुद धूड़ खाई है दो चार बार, आपको मैं नहीं कहूंगा कि आप ऐसा करें। समझ आ गया सबको? चलिए आगे चलते हैं। पहली मिस्टेक आपने लिख ली, चेंज नहीं करना। मिस्टेक नंबर दो, improper, improper, I M P R O P E R, improper capitalization, improper capitalization. जो कैपिटल और स्मॉल लेटर्स हैं उनको कैपिटल और स्मॉल लेटर ध्यान से देखकर लिखना है। बहुत बार अपने इसमें भी सियाने बनते हैं कि नहीं यार कोई नहीं, क्या फर्क पड़ता है, तो फर्क बहुत पड़ता है। इस template में जहां जहां पर कोई कैपिटल लिखा है वहां पे वो कैपिटल होगा, जहां स्मॉल लिखा है वहां पे स्मॉल होगा, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। नंबर तीन, not changing the paragraph correctly, not changing the paragraph correctly.
जब पेपर देने जाओ ना तो मेरी एक सलाह है कि ये नोटबुक अपने साथ रखो, एक तो अच्छी ढंग की नोटबुक लगाओ, और पेपर से पहले ये जो मिस्टेक है ना, बस सारे क्वेश्चन टाइप की मिस्टेक पढ़ लो एक बार, आपका पेपर बहुत अच्छा हो जाएगा उसी से कि ये ये गलतियाँ बताई थी हमें और ये गलतियाँ मुझे नहीं करनी है। इतना ही होता है बस पेपर में, और क्या होता है। तो ये सारी गलतियाँ मैं हर क्वेश्चन टाइप की मैं ऑलमोस्ट लिखवाता हूँ, ना भी लिखवाऊँ तो मुझे बता दिया करो सर ये रह गया इसका, तो मैं बता दूँगा, उसके बाद कुछ बचा नहीं। क्या लिखा, not changing the paragraph properly. तो प्रॉपरली कैसे चेंज करते हैं याद रखना, दो बार एंटर का बटन दबाना। जब भी आप template में एक पैराग्राफ लिखेंगे, फुल स्टॉप डालेंगे, लास्ट लाइन लिख दी उसकी, पैराग्राफ चेंज करना, एक बार एंटर दबाओगे तो आप जैसे मान लो यहाँ पे लिख रहे थे इसके बिल्कुल पैरों में यहाँ पे आ जाओगे, फिर दोबारा एंटर दबाओगे, फिर एक लाइन का गैप आएगा बीच में, वो गैप होना जरूरी है, एक लाइन का गैप देना है, तो उसके लिए दो बार एंटर वाला बटन दबाना है, दो बार, यस। ब्रैकेट में लिख लो two times enter, two times enter, दो बार एंटर करना है। नंबर चार, कितने तीन होगी ना अभी तक, नंबर चार पे लिखो double space, double space are dangerous, double space are dangerous. गलती नंबर पाँच, डबल स्पेस वाला हो गया ना क्लियर सबको, डबल स्पेस। गलती नंबर पाँच, space before comma full stop, space before comma full stop. कई बार बच्चे क्या करते हैं, जैसे मान लो एक वर्ड लिखा और उसके लास्ट में उन्होंने मान लो लिखा मार्केट सेंटेंस के लास्ट में, अब फुल स्टॉप हमेशा पैरों में आता है, मतलब बिना स्पेस के आता है, लेकिन कई बार अपने वाले सियाने बनते हैं, यहाँ पे स्पेस दे देते हैं, उसके बाद फुल स्टॉप लगाते हैं, तो ये नहीं करना। फुल स्टॉप हमेशा बिना स्पेस के आएगा, कोमा भी, और इसके बाद हमेशा स्पेस आता है, मतलब ये तो गलत हुआ, सही तरीका क्या हुआ, तो मार्केट के बाद फुल स्टॉप, उसके बाद स्पेस आएगा यहाँ पे, समझ आया। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट कितने नंबर हो गए, पाँच हो गए। गलती नंबर छह और लास्ट गलती है, छह नंबर गलती, इसमें लिखो not rechecking, not rechecking the correct way, not rechecking the correct way. दो बार रीचेक करना, बस ये क्लियरली समझ लो कैसे रीचेक करना। पहली बार रीचेक करना ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे जब आप आ रहे हैं तब आपको ये चेक करना है कि कोई सेंटेंस मैंने मिस तो नहीं कर दिया। एक ना आइडियाज होना चाहिए, जैसे इंट्रोडक्शन में दो सेंटेंस लिखने हैं, बीपी वन में तीन सेंटेंस लिखने हैं, बीपी टू में पाँच सेंटेंस लिखने हैं, कंक्लूजन में एक सेंटेंस, ये एक आइडिया सा होना चाहिए।
सारे सेंटेंस है, कोई ब्लैंक तो नहीं रह गया। कई बार ऐसा होता है मेन टॉपिक की पहले जगह छोड़ रखी होती, बाद में मेन टॉपिक उसमें भरा ही नहीं है ना जल्दबाजी में। तो ये सारा चेक करने के बाद जो मेन इंपॉर्टेंट चीज है वो है हमेशा उल्टा चेक करो। अगर आपने template ऐसे लिखा है तो नीचे से चेक करना स्टार्ट करो स्पेलिंग के लिए। कई बार अपने जल्दबाजी में गलत स्पेलिंग लिख देते हैं, सीधा पढ़ोगे तो स्पेलिंग कभी चेक नहीं कर पाओगे। इसका कारण है कि सीधा पढ़ते टाइम अपने फ्लो में पढ़ते हैं। अगर आप लाइन को उल्टा पढ़ोगे तो आप एक एक वर्ड के ऊपर फोकस कर पाओगे। समझ आ रहा है तो अच्छी बात है, नहीं तो एक काम करो, template का जो तीसरा चौथा तीसरा पैराग्राफ है, my answer would be no, no से उल्टा पढ़ना, एक दो लाइन आपको समझ आएगा। उल्टा पढ़ो, सीधा मत पढ़ो। फर्क समझ आ रहा है? आप अपने आप मजबूर हो जाते हैं एक एक वर्ड पे ध्यान देने के, क्योंकि ऐसे सेंस नहीं बनता। उल्टा पढ़ते हैं तो कोई सेंस तो बनेगा नहीं, तो एक एक वर्ड आपको पढ़ना ही पड़ेगा। जब आप सीधा, अच्छा एक बार सीधा पढ़ो इसको, if this is the case, आप स्पीड में पढ़ेंगे, सीधा हमेशा स्पीड में पढ़ा जाता है और स्पीड की वजह से अक्सर स्पेलिंग उसमें से नेग्लेक्ट हो जाती है। लेकिन उल्टा पढ़ेंगे तो एक एक वर्ड पे ध्यान देंगे, एक एक वर्ड पे ध्यान देंगे तो स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होगी। तो ये है इंपॉर्टेंट चीजें। फिलहाल एक बार ये आपका पूरा template खत्म हुआ। अब एक काम करो, दो मिनट है तुम्हारे पास, जो मुश्किल स्पेलिंग्स है जल्दी से इस template की आज ही करके जाना, यहाँ से घर पे कुछ नहीं छोड़ना। जो टफ स्पेलिंग है उनको एक बार अच्छे से लर्न करो। मैं टफ स्पेलिंग का भी टेस्ट लूंगा, जितनी भी स्पेलिंग हाईलाइट कर रखी है इस template में उनको ध्यान से देख लो।